DigiLocker पर जो भी document आप इशू करते हैं वो document एकदम ओरिजिनल की तरह ही वैलिड माने जाते हैं। अगर आपको DigiLocker पर document इशू करना नहीं आता या फिर दोस्तों आपको document upload करना नहीं आता तो दोस्तों आप इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखते रहिए। आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप digilocker app use कर सकते हैं। सबसे पहले आपको DigiLocker का ऐप जो है ओपन कर लेना है। ऐप ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। नीचे यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है साइन इन का, दूसरा ऑप्शन है क्रिएट अकाउंट का। तो अगर आपके पास पहले से ही कोई अकाउंट आपने क्रिएट करके रखा है तो आप यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर साइन इन कर लेंगे। अगर आपके पास कोई अकाउंट नहीं है, नया अकाउंट आप क्रिएट करना चाहते हैं तो उस बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो वीडियो देखकर आप आसानी से यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ही आप अकाउंट क्रिएट कर लें उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको साइन इन का ऑप्शन मिल जाता है, आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ऊपर तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला है मोबाइल नंबर, दूसरा है यूजर नेम और तीसरा है आधार कार्ड। तो यहाँ पर आप इन तीनों मेथड से यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, यानी कि साइन इन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पर साइन इन करने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे। नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर शो होगा। यहाँ पर आपको अपना सिक्स डिजिट पिन जो है फिल करना होगा। जो भी आपने अकाउंट क्रिएट करते वक्त यहाँ पर पिन बनाया था तो वो पिन यहाँ पर आपको फिल कर देना होगा। उसके बाद नीचे साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो जैसे यहाँ पर आप साइन इन कर लेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको आपका नाम दिखाई देगा, यहाँ पर आपको आपकी प्रोफाइल पिक दिखाई देगी और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको आ, काफी सारे और भी ऑप्शन नजर आएंगे नीचे स्क्रॉल करने पर। और यहाँ पर आपका जो आधार कार्ड है वो पहले से ही वेरीफाइड होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार कार्ड का जो लास्ट का फोर डिजिट है वो भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा। अब नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, देखिए चार ऑप्शन। पहला है होम का, दूसरा है यहाँ पर सर्च का, तीसरा है यहाँ पर इशूएड का और चौथा है मेन्यू का। तो पहले हम यहाँ पर इशूएड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जो भी document यहाँ पर आप इशू करके रखेंगे तो वो document यहाँ पर इशूएड पर आ जाएंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर हमने पहले ही अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कर लिया है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमारा आधार कार्ड जो है अकाउंट बनाते वक्त ही वेरीफाई हो गया था। तो अकाउंट बनाते वक्त यहाँ पर आपका आधार कार्ड जो है ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपने आधार कार्ड को पहले ओपन करके दिखा देता हूं ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए। जैसे ही आप अपने आधार कार्ड को ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर वेरीफाइड का एक ऑप्शन आपको नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पर जो document आप यहाँ पर इशू करेंगे वो document एकदम ओरिजिनल document की तरह ही वैलिड होंगे, वो अनवैलिड नहीं होंगे। अब हम यहाँ से बैक जाकर आपको दिखा देते हैं।
यहाँ से हम बैक आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इशूड वाले ऑप्शन पर ही हम यहाँ पर हैं और यहाँ पर आपको और भी डॉक्यूमेंट नजर आ रहे होंगे जो कि मैंने यहाँ पर इशू करके रखे हैं, जैसे कि मेरा कोविड वैक्सीन और साथ ही साथ यहाँ पर बाइक का जो आरसी होता है वो, और बाइक इंश्योरेंस, और साथ ही साथ यहाँ पर बाइक का जो टैक्स का रिसिप्ट होता है वो। यहाँ पर हमने सब कुछ यहाँ पर ऑलरेडी जो है इशूड करके रखा है। अब मैं आपको दो डॉक्यूमेंट को इशू करके दिखाऊंगा यहाँ पर, जैसे कि दोस्तों मेरा driving licence जो है मैंने यहाँ पर इशू नहीं किया है, वो भी मैं आपको यहाँ पर इशू करके दिखाऊंगा और साथ ही साथ मैं यहाँ पर अपने पैन कार्ड को भी इशू करके दिखाऊंगा। तो अपने डॉक्यूमेंट को कैसे यहाँ पर इशू करना है, इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है, देखिए सर्च का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सर्च फॉर डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे अपने डॉक्यूमेंट के बारे में, जैसे कि यहाँ पर हम टाइप करते हैं driving licence, तो यहाँ पर हमने ड्राइव टाइप किया तो यहाँ पर आ चुका है देखिए नीचे ऑप्शन driving licence का ऑल स्टेट, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस पर टैप करेंगे। इस पर टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो नाम है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिच होकर आ जाएगा और आपकी डेट ऑफ बर्थ भी आ जाएगी आधार कार्ड से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपना डीएल नंबर यानी कि driving licence नंबर यहाँ पर फिल कर देना है। नीचे गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं driving licence हमारा यहाँ पर फिचिंग हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो फिचिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। देखिए जो हमारी डिटेल्स है वो उन्हें मिल चुकी है। इसके लिए यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पर driving licence का जो ऑप्शन है वो आ चुका है। अब यहाँ पर मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर हमने अपने driving licence को ओपन किया, यहाँ पर हमारे सामने हमारा पूरा डिटेल्स आ चुका है जो कि मैंने यहाँ पर ब्लर करके रखा हुआ है, ठीक है। तो आपके सामने भी आपके driving licence का पूरा डिटेल्स आ जाएगा, आपका एड्रेस वगैरह, ब्लड ग्रुप वगैरह सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। और कितने साल का जो ये लाइसेंस एक्सपायरी डेट है उसका वो भी यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुल मिला के सभी डिटेल्स मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर नीचे जैसे आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक बारकोड नजर आएगा और साथ ही साथ यहाँ पर आपकी प्रोफाइल पिक जो है वो नजर आ जाएगी। जो भी driving licence पे पिक दिए गए है वो यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर वेरीफाइड का एक ऑप्शन भी नजर आ रहा होगा आपको। तो जो भी पुलिस है अगर आपको कभी पकड़ती है तो आप अगर DigiLocker पर जो डॉक्यूमेंट आपका सेव है जैसे कि आरसी और driving licence, वो अगर आप दिखाएंगे तो दोस्तों आप वहां से बच जाएंगे, आपका चालान नहीं कटेगा। क्योंकि दोस्तों ये जो बारकोड है वो बारकोड अगर पुलिस वाले ने स्कैन किया तो दोस्तों एकदम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की तरह ही यहाँ पर इसकी वैलिडेशन होगी। और दोस्तों मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहूंगा, तो यहाँ पर हम बैक चले जाते हैं।
सो, दोस्तों यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान से आप यहाँ पर देख सकते हैं, DigiLocker issued document are at par with original document as per I T A C T two thousand. यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो भी document आप इशू करेंगे वो document यहाँ पर ओरिजिनल माने जाएंगे, एकदम वैलिड माने जाएंगे। और यहाँ पर अगर आप कोई अलग से document को स्कैन करके upload करना चाहते हैं, जैसे कि काफी कुछ होता है दोस्तों जिसे आप स्कैन करके अपनी फोटो को भी यहाँ पर आप स्कैन करके upload कर सकते हैं, तो वो जो स्कैन किया हुआ जो upload करते हैं आप, उसे वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है, वो नकली माना जाएगा। और जो यहाँ पर आप इशू करके यहाँ पर जैसे यहाँ पर हमने वेरीफाई किया और अपने document को यहाँ पर इशू करके अपने document को upload किया, तो यहाँ पर ये जो document है ये वैलिड माने जाएंगे। अब मैं आपको अपना पैन कार्ड भी यहाँ पर इशू करके दिखा देता हूं। तो इसके लिए यहाँ पर हम वापस से सर्च पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सर्च फॉर document पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम पैन टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैन वेरिफिकेशन रिकॉर्ड का ऑप्शन आ चुका है, ऑल स्टेट, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी सेम प्रोसेस, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, यहाँ पर आपका जेंडर आ जाएगा, पैन नंबर बस यहाँ पर आपको टाइप करना है, नीचे यहाँ पर गेट document पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर जो document है वो वेरीफाई होकर आ जाएगा, जैसे कि आपने देखा driving licence में। तो आप वो कर लीजिएगा। यहाँ पर वीडियो काफी ज्यादा लंबी बन जा रही है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको ये प्रोसेस अभी नहीं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अब वापस से हम यहाँ पर होम पेज पर आ चुके हैं। यहाँ पर आप अगर कोई भी document को स्कैन करके upload करना चाहते हैं दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, देखिए ड्राइव का, तो ड्राइव पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, देखिए न्यू का, आपको न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं आप न्यू फोल्डर तैयार कर सकते हैं, यहाँ पर आप न्यू फाइल upload कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आप ओपन कैमरा से यानी कि कैमरा से जो फोटो है वो यहाँ पर आप क्लिक करके डायरेक्टली upload कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप upload फाइल पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी document गैलरी में सेव होगा वो document यहाँ पर आप upload कर सकते हैं। और दोस्तों एक और बात मैं आपको बताना भूल गया कि दोस्तों यहाँ पर जो भी document यहाँ पर आप इशू करेंगे वो document यहाँ पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हमें अपना डीएल यानी कि driving licence download करना है, तो इसके लिए यहाँ पर हम इशू एड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और अपने लाइसेंस वाले ऑप्शन के यहीं पर राइट साइड पे थ्री डॉट्स मिल रही होंगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री डॉट्स है, ठीक है। तो आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने काफी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड एक्सएमएल और डाउनलोड जे एस ओ एन, तो आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप व्यू पीडीएफ पर क्लिक करके इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं।
सो, इस प्रकार से आप अपने digilocker account को यूज कर सकते हैं, यहाँ पर document इशू कर सकते हैं। इशू किया गया document जो है एकदम वैलिड होने वाला है और यहाँ पर आप अपने document को upload कैसे कर सकते हैं वो भी मैंने आपको दिखा दिया है। तो I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो पसंद आने पर, और इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।